अस्सलाम वालेकुम चैनल Bismillah Rasoi में आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी butter garlic chicken बनाने की रेसिपी, जो कि चिकन की बहुत ही क्विक और टेस्टी स्टार्टर रेसिपी है। बनाने में भी इजी है और टेस्ट में भी बहुत ही mazedaar बनती है। जब आप इसको एक बार बनाएंगे तो ये आपको बहुत पसंद आएगी और आप इसको दोबारा ज़रूर बनाना चाहेंगे। तो चलिए देख लेते हैं कि butter garlic chicken को कैसे बनाते हैं। सबसे पहले हम चिकन को मैरिनेट करेंगे। तो हमने एक बोल में लिया है 500 ग्राम चिकन, इसको हमने अच्छे से वॉश कर लिया है। अब हम इसमें ऐड करेंगे टेस्ट के हिसाब से नमक, 1 टेबल स्पून लहसुन अदरक का पेस्ट, हाफ टी स्पून काली मिर्च पाउडर, 2 टीस्पून इसमें ऐड करेंगे हम मैदा और एक अंडे की सफ़ेदी, और सभी को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अगर आपके पास टाइम है तो आप इसको 15 से 20 मिनट भी मैरिनेट कर सकते हैं और अगर टाइम की शॉर्टेज है तो इसको डायरेक्ट भी पका सकते हैं। तो हम इसको 20 मिनट मैरिनेट करेंगे, फिर इसको कुक करेंगे। चिकन को हमने 20 मिनट के लिए मैरिनेट कर लिया है। अब हम एक पैन लेंगे और उसमें ऐड कर देंगे 1 टीस्पून ऑयल। ऑयल गर्म हो जाने के बाद हम इसमें ऐड कर देंगे मैरिनेट किया हुआ चिकन। अब हम इसको मीडियम टू हाई फ्लेम पर 4 से 5 मिनट के लिए अच्छी तरह से फ्राई कर लेंगे, जिससे कि मैदे और अंडे की जो कोटिंग है इसके ऊपर अच्छे से फिक्स हो जाएगी। तो यहाँ पर हमने 4 से 5 मिनट चिकन को हाई फ्लेम पर फ्राई कर लिया है। अब हम इसको ढक देंगे और 12 से 15 मिनट हम इसको लो फ्लेम पर कुक करेंगे। और ये लीजिए 15 मिनट गुजर चुके हैं, चिकन भी हमारा अच्छे से कुक हो गया है, साथ ही ये गल भी चुका है। तो अब हम हाई फ्लेम कर देंगे और चिकन के सभी पीसेस की साइड हम चेंज कर देंगे, क्योंकि ये एक साइड से तो इसमें गोल्डन मार्क्स आ चुके हैं। तो अब इसी तरह के गोल्डन मार्क्स हमें इसकी दूसरी साइड पे भी चाहिए, तो इनकी सभी साइड हम चेंज कर देंगे। आप देख सकते हैं कि चिकन में गोल्डन मार्क्स आ गए हैं जैसे हमें चाहिए थे। अब हम फ्लेम को ऑफ कर देंगे और चिकन हम रख देंगे एक साइड और चलेंगे अपने नेक्स्ट स्टेप की तरफ। तो अब हम बनाएंगे butter garlic sauce. तो हम उसी पैन में ऐड करेंगे करीब 50 ग्राम Butter, और Butter के मेल्ट हो जाने के बाद हम इसमें ऐड कर देंगे 1 टेबल स्पून बारीक कटा लहसुन, और इसको हम अच्छे से फ्राई कर लेंगे जब तक कि ये सॉफ्ट नहीं हो जाता है और इसका फ्लेवर Butter में रिलीज़ नहीं हो जाता है। तो अच्छे से फ्राई करने के बाद अब हम इसमें ऐड कर देंगे 2 से 3 बारीक कटी हरी मिर्च और साथ ही हम ऐड कर देंगे 1 कप हरी प्याज। और हरी प्याज को हमने सफ़ेद हिस्से के साथ काटा है। अगर आपके पास हरी प्याज नहीं है तो आप नॉर्मल प्याज भी यूज़ कर सकते हैं। और थोड़ी सी हरी प्याज हम गार्निशिंग के लिए बचा लेंगे और हरी प्याज को भी हम अच्छे से फ्राई कर देंगे। अच्छे से फ्राई करने के बाद अब हम इसमें ऐड कर देंगे हाफ टी स्पून काली मिर्च पाउडर और इसको भी हम अच्छे से मिक्स कर देंगे। और अब इसमें बारी आती है ऐड करने की cornflour का मिक्सचर। तो हम 1 टीस्पून cornflour में ऐड करेंगे 2 टेबल स्पून पानी और इसको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अच्छे से मिक्स करने के बाद हम इसको इसमें ऐड कर देंगे। और ये लीजिए cornflour का मिक्सचर भी ऐड हो चुका है। अब हम इसको भी फ्राई कर लेंगे। और अब हम इसमें ऐड कर देंगे चिकन।
और चिकन को भी हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अच्छे से मिक्स करने के बाद अब हम इसमें ऐड कर देंगे एक नींबू का रस और इसको भी हम अच्छे से मिला लेंगे। और अब हम ऐड कर देंगे 1 teaspoon red chilli flakes और इसको भी हम अच्छे से मिक्स कर देंगे। और इस स्टेज पर आप नमक चेक करके एडजस्ट कर लें, हमारा नमक तो बिल्कुल परफेक्ट है। तो चलिए अब हम इसको मिक्स कर देते हैं। और ये देखें आप butter Garlic Chicken कितना डिलीशियस लग रहा है। अब हम फ्लेम को हाई कर देंगे और इसे 2 से 3 मिनट हम हाई फ्लेम पर ही कुक करेंगे। और हम ऐड कर देंगे इसमें हरा धनिया और इसको भी हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और ये लीजिए 3 मिनट गुजर चुके हैं, butter Garlic Chicken भी हमारा बनकर तैयार है। अब हम इसको एक प्लेट में सर्व कर लेंगे। तो ये थी आज की बहुत ही इजी और डिलीशियस रेसिपी। और इसकी ख़ास बात यह है कि जब आप इसको अपने फैमिली मेम्बर्स को खिलाएंगे तो उनको एक नए तरह की डिश का टेस्ट मिलेगा और उनको ये बहुत पसंद आएगी। आप इसको प्लेन राइस, फ्राइड राइस या ज़ीरा राइस के साथ सर्व कर सकते हैं, या आप इसको सिंपली फॉक से खाइए तब भी आपको ये बहुत पसंद आएगा। तो आप butter Garlic Chicken ज़रूर ट्राई कीजिएगा और हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा कि आपका butter Garlic Chicken कैसे बना है। और वीडियो अच्छी लगी हो तो इसको लाइक और फैमिली फ्रेंड्स में शेयर करना मत भूलिएगा। और चैनल पर फर्स्ट टाइम आए तो वन टाइम Subscribe करिएगा, साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस करिएगा। अब हम मिलेंगे आपको अपनी अगली वीडियो में एक नई और Easy recipe के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।